आप देख रहे हैं दखल न्यूर्ट संकट में इम्रान खान की सरकार सडकों पर उत्रे लोग से नालर्ट कौंगले सेता दिग्जे सिंग ने साधा मोदी पर निशाना प्रधानमंती अर्थवरस्था और बेरोजगारी पर कुछ बोलें सिवरा सिंग चौहान का आरोब कमलनाथ बना रहे हैं मद्ध प्रदेश को सराभी प्रदेश मद्ध प्रदेश में सरकार की नई पहल स्वास्थ कादी कारव बनेगा कानून और शती जड़नी पूसकोर पुलिस तो एंसी में पुलिस की दर्या दिली आई सामने नमस्कार मैं। सत्यम शर्मा आप देखने दखल लिए जब खबरे विस्तार से ऐसा लग रहा है कि पाकिस्तान की इमरान सरकार की उल्टी गिंती शुरू हो चुकी है हमेशा कश्मीर के लिए आजादी की बात करने वाले इमरान खान से पाकिस्तान की जनता खुद इतनी परेशान हो गई है कि अब हुआ है उनकी सरकार से आजादी के लिए सड़कों पर उतर चुकी है इमरान ख्रां की सरकार संकट में हैं, इमरान ख्राब पाकिस्तान की सरकों पर हजूम उमड़ पड़ा है और अब ये आजादी मार्च इसलामबाद पहुँच चुका है इसकी अगवाई पाकिस्तान के सबसे बड़े धार में गुट जमियत अल इसलाम पाकिस्तान के प्रमुक मौलाना फजल रह्मान कर रहे हैं अर्थ व्यवस्ता से लेकर विदेश नीती के मोर्शे पर इमरान खान चौट अरफा गिरे हुए हैं। कश्मीर पर पठकनी खाने के बार सेना प्रमुख बाजवा पैरलर सरकार चला कर ये संकेत दे चुके हैं। 14 महीने की इमरान खान सरकार पूरी तरह खत्रे में दिख रही है। ये मार्च अतना बड़ा है के पाकिस्तान मुस्लिम लीग, नवाज और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी समेथ कई विपक्षी दलों के समर्दक भी सरकार विरोज़ी इस प्रदर्शन में शामिर हो गए हैं। मार्च को देखती हुए पाकिस्तानी अधिकारियों ने सुरक्षा के वियापक इंतजाम किये हैं। इस प्रदर्शन से डरी इमरान खान सरकार ने अतरिक पुलिस और अर्दर सेनिक बलों की तेनाती के अलावा कई जगों पर सेना को भी तेनात कर दिया है। पुल मुखमंती दिग्विजयर सिंग ने प्रदानमंती नरेन मोदी पर निशाना साते हुए कहा कि प्रदानमंती से बेरोजगारी और अर्थवरस्था के बारे में पूछो तो वो आतंकवाद और पाकिस्तान की बात करते हैं। महाराष्ण में सरकार बनाने के मुद्दे को लेकर दिग्विजयर ने बीजेपी और शिवे सेना पर तंजकरते हुए कहा कि पार्टी के दिल नहीं मिल रहे लेकिन सत्ता के लालक में कटबंधन किया जा रहा है। पूर बुखमती दिग्वेज सिंग ने पियम मोदी पर जम कर निशाना साधा और कहा कि देश की अर्थ वेवस्था विगड़ रही है। महराश में सरकार बनाने के मुद्य पर दिग्वेज सिंग ने शिफ सेना और बीजी पी पर तंजकरते हुए कहा कि सत्ता लोलुपता ऐसा गड़बंधन करा देती है जहां दिल नहीं मिलते लेकिन सत्ता के लिए खटे हो जाते हैं कश्मीर में पीडीपी और भारती जनता पार्टी का आपने गड़बंदन देखा था। जिस पीडीपी के साथ समझोता किया था भाजपा ने वो सारी पीडीपी के नेता जेल में बंद है। शिवसेना और भाजपा का भी गड़बंदन सत्ता के लिए था कोई विचारधारा की उपर नहीं था। बीजेपी ने सारे पीडेपी नेताओं को जेल में डाल दिया। शिवसेना और भाजपा का गड़बंदन भी सत्ता के लिए था। कोई विचारधारा के लिए नहीं अब बात 50-50 की हो रही है। विधान परिश्टत के गठन को लेकर दिवचे सिंग ने कहा किसे उन लोगों को फाइदा मिलेगा जो चुछ चुनाव नहीं लड़ सकते। साथी समाच के कई वर्गों को भी मौका मिलेगा। पूर्मुकमती शिवरास सिंग चौहान ने कमला सरकार से कहा कि वह अब मद्द परदेश को शरावी परदेश ना बनाए। उन्होंने कहा हमारे समय में भी आबकाई के कई प्रस्तावाते थे पर हमने सिर्फ रेवेन्यू बढ़ाने के लिए ऐसे प्रस्ताव पर समयती नहीं दी। पूर मुपंती शिवरास सिंग ने कहा कि मद्द परदेश का इस्थापना दिवस हमारी सरकार ने शुरू किया था जिससे मद्द परदेश के नागरिक गर्व कर सकें। कमला सरकार ने इस कारकरम को जिंदा रखा, इस तरह के कारकरम तमाम रायनीती से अलग अठटर मनाने चाहिए। सरकार आती जाती है, परदेश सदेव रहेगा। उन्होंने का, सरकारात्मर्स कारियों मेरे सहुख और करने पर हम सरकार का विरोथ करेंगे। सरकार प्रदेश को शराबी प्रदेश ना बनाए हमारे समय में भी आपकारी के कई प्रिस्तावाते थे पर हमने सेहमती नहीं दी मध्यप्रदेश को मधिराब प्रदेश ना बनाए हमारी सरकार रहते हुए हमने सदय प्रियास किया सराब की दुकाने ना बढ़े धीरे धीरे उनको कम करने का भियान हम सूंप करें और प्रदेश को नसा मुप्ति की दिसामे ले जाए उसमें भी प्रिस्ताव आते थे अपकारी में भाग के, हर साल 300-400 सराब की दुकाने बढ़ा दो, हम लोगों ने अपनी कैबिनेट में कभी भी सराब की दुकान बढ़ाने का कोई प्रिस्ताव लेके भी आया, तो उसको पूरी सक्टी के साथ मना किया। शिवराज सिंग ने कहा कि सरकार के शराब निती को लेकर अपने अपने तरके हैं, सरकार का अजीब तरक है कि जो लोग खड़े होकर पीते हैं उन्हें बैट कर पिलाएंगे, अब बार बेराग तक खोलेंगे, जिससे अपराद बढ़ेगा, क्या रेविन्यू बढ़ाने के लिए अपराद बढ़ाएंगे, शराब को लेकर सरकार का फैसला प्रदेश को विकास की तरफ नहीं, विनाश की तरफ ले जाएगा, और हम इसका विरोध करेंगे, वही कांग्रेस प्रवक्ता भूपेन गुपताने शिवराज सिंग की बात का विरोध कर आरोप लगाया है कि शिवराज के शासन में MP शराब प्रदेश बन गया था. कि इस योजिना के जड़िये व्यक्ति यह जान सकेगा कि यह सरकार शिक्षा स्वास्ते के प्रति कितनी संवेदंशील है. स्वास्ते का अधिकार अब कानून बनने जा रहा है. यह काम केवल स्यम कमलनाती कर सकते थे. राइट टू हेल्थ कॉनकलेव में स्वास्ते मंतरी तुलसी सिलावट ने बताया कि इस पर हर साल 19 सो करोड रुपे खर्च होंगे. स्वास्त और शिक्षा के प्रतिये सरकार गंबीर है. इसका अंदाजा इसी से लगाए जा सकता है कि मुखमती कमलनात ने स्वास्त विवा परदेश के लोगों को कैसले कि सुविदा देने जा रही है. आम व्यक्ती के से लेकर जो समाज का अंतिम व्यक्ती है उसको स्वास की से माइं कैसे दी जाएं आस राइट टू हेल्थ स्वास का सबकोधिकार इसी उद्देश को लेका बूएक इसे भावना को लेका इसी संक मद्यप्रदेश में मौझूदा आईश्मान जोजना में 1,42,000,000 परिवार कवर हो रहे हैं परती परिवार हर साल 5,000,000 रोपे तक का निशुर्क इलाज दिया जा रहा है करीब 40,000,000 परिवार अभी जोजना के दायरे में नहीं हैं इसमें ज्यादा तर नौखरी पेशा या फेरे वेवसाई हैं अब इन्हें भी इस जोजना के दायरे में लाने की तैयारी है अब इस बात पर मंतन किया जा रहा है कि कैशलेस बीमे के लिए इनमें से कुछ राशी ली जाए या नहीं मद्य प्रदेश इस्थापना दिवस पर नगरी प्रशासन मंत्री जैवर्धन सिंग ने तिरंगा फेराया और मुख मंत्री का भाशन पढ़ा इस मौके पर प्रदेश के सवांगरी विकास के लिए शपत दिलाई गई का महत्पूर्ण हाथ रहा इस अफसर पर इसकूली बच्चों ने रंगा-रंग प्रस्तोती दी तीकमगड में मद्यप्रदेश इस्थापना दिवस मनाया गया इस्थापना दिवस के मौके पर मुखमती कमलनात का अभी भाशन लाइब टेलकाश किया गया कारकर में कई कुर्षिया खाली नजराए इस मौके पर ना तो बीधायक नजराए ना हिस्तान सथ कारकर में एक पारटी मात्र का आयोजन बन कर रह गया तीकमकड में मद्परदेश का 64 वा इस्थापना दिवस नजरबाद मैदान में मनाया गया इस अफसर पर टीकमकड कलेक्टर सुमन सौरव एस्पी अंद्राक साहिद कॉंग्रेस के कई नीता मौझूद रहे कारकर में अधिकतर प्राटी स्कूलों से आएख़ातर शातर शातरा उपर सिते बीस से पच्च्च स्टॉल लगाने के लिए टेंट लगा गये थे लेकिन अधिकतर टेंट खाली रहे एक घंटे के कारकर में मुफबंजी का अभी वाशन का लाइव टेली कास किया गया और ऐसा लग रहा था जैसे इस्थापना दिवस सिर्फ एक आप शारिकता ही पूरी करने के लिए मनाय जा रहा है इसकूल के बच्चों द्वारा कुछ गीत पर सुथ किये गए इस अफसर पर विधायक राकेश गरी सांसाद वीरिन खटिक का दूर दूर तक अता पता नहीं था उनकी सीटें खाली पड़ी रही ऐसा लग रहा था जैसे ये मद्व परदेश का इस्थापना दिवस ना होकर सिर्फ एक पार्टी विशेश का इस्थापना दिवस मनाय जा रहा है इस अफसर पर कलेक्टर सुमन सौरब ने मीडिया से बात करते हुए सभी को इस्थापना दिवस की बदाई दी और सरकार की योजनाओ का लाब अंतिम शौर के विक्टी तक पहुँचे ऐसी कामना उन्होंने की इस अफसर पर जिले के कुछ 670 सेनानियों का सम्मान किया गया केन सरकार पर मदद ना करने की आरोप पर बीजेपी निता पूर मंत्री नरुप्तम मिश्रा ने कहा पहले कॉंग्रेस ताय कर ले के केन से कितने पैसे मांगने है मुखमती कमलनाथ कुछ और कहते हैं जनसंपर्च मंत्री कुछ और कहते हैं और सहकारता मंत्री गोविन सिंग कुछ और राशी बताते हैं पहले सब आपस में ताय कर लें फिर कोई बयान दें मिष्या ने कहा कि कॉंगरेश की किसानों की मदद करने की मदशा नहीं है सर्वे किया नहीं है जो किया है वो गलत किया है खुद कुछ कर नहीं पा रहे हैं और केंद पर जूटे आरूप लगा रहे हैं ब्रह्म की इस्तिती देखिए कि CSN के मुख्य सचिप सेकेटरी बोलते हैं कि 10,000 करोड का नुक्सान हुआ है इनके राजस्तो मंतरी कह रहे हैं कि 12,000 करोड का नुक्सान हुआ है जन्संपर के मंतरी अपनी आज लाइब PC में कहते हैं कि 16,000 करोड का नुक्सान हुआ है बागी का पैसा का प्रचार प्रशार का जोड़ते जा रहे हैं किसान के साथ ऐसा भद्धा मज़ा कभी देखा नहीं होगा केज़ सरकार सदेव की भात इस बार भी देगा लेकिन राज्य ने क्या दिया है बूली प्रस्ट नहीं यह है आज तक राज्य सरकार ने पैसा नहीं आप देख रहे हैं तखल नियूज संगीत की स्वर लहरियों से सांस्कृत एक ताने बाने तक चंबल के पीड़ों से नकसलवादियों के गड़ता जोपड़ी से महलों तक ठेलों से मेलों तक पकदंडियों से सडकों तक गाउं से शेहरों तक व्यापार से उद्योगों तक राज़्टीती से कूट मीती तक दखन नियूज आपके हत्व आप देख रहे हैं दखन नियूज प्रेक के बाद आपका स्वागत है रुक करते हैं अगली ख़बर की ओर उच्छ शिछा और खेल मंतरी जीतू पटवारी ने कहा कि भारती जनता पार्टी लोकसंतर का मजाक उडाती है इसके नेता हिटलर की भाशा बोलते हैं जो की ठीक बात नहीं है कमला सरकार के मंतरी जीतू पटवारी बीजेपी से खासे खफाएं उन्होंने कहा कि सी एल पी लीडर और विशिवरा सिंग हिटलर की भाशा बोलते हैं अगर नगर निकम को दो भागों में बाटा जा रहा है तो ये सामपरदाइक कैसे हो गया बीजेपी के शासन में मद्वपरदेश और शातिजड़ का बटवार हुआ था तो क्या वो सामपरदाइक था पटवारी ने कहा कि विधान परिशत की बात हमने अपने वश्चन पत्र में कही थी हम उसे पूरा करने जा रहे हैं बारती जन्ता पार्टी लोक तंत्र का मज़ा खुडाती है और अपमान करती है निशाना साथत वे कहा कि ये सरकार किसान और गरीब विरोदी सरकार है सरकार के पास किसानों को पैसा देने के लिए नहीं है लेकिन जहाज खरीदने के लिए पैसा है कमलना सरकार ने पैट्रोल और डीजल के दाम यह कहकर बढ़ाए थे कि अति विष्ट में खराब हुई फसलों की भरपाई करेंगे लेकिन किसानों को अब तक मुआबजा नहीं दिया गया विधायक रामिशर शर्माने कमलना सरकार पर जम कर निशाना साधा और कहा कि ये सरकार जन विरोधी और किसान विरोधी है सरकार ने अब तक किसानों को ना तो करज माफ किया और ना ही मौफजा दिया सरकार को गरीब और किसानों की कोई परवा नहीं है किंदर से जो किसानों को 6,000 रुपे दिये जाने थे उसका भी सर्वे कर किंदर को नहीं बेजा गया है किसानों की फसलें बर्बाद हो गई हैं पर सरकार को कोई फर्क नहीं पाता आम जन्ता को बीजली का बिल बढ़ा कर दिया जा रहा है जिसका भारती इंता पार्टी दोरा विरूद किया जाएगा सरकार के पास विबान खरीदी के लिए पैसे हैं लेकिन किसानों को देने के लिए नहीं है विबान खरीदने के लिए पैसा है और किसानों को कर्ज माफ करने के लिए पैसा नहीं है और बादा आपने किया है बादा पूरा करो दिल्ली की सरकार तो किसानों के लिए दो दो अजार रुपे या नी 6 अजार रुपे सम्मान निदी बेज रही है उसका सर्वे तक कमलनांजी की सरकार ने डिल्ली नहीं बेजा नहीं तो लेने वाला सब इंस्पेक्टर घूस खो निकला इस पुलिस वाले का रिश्वत लेते हुए वीडियो वाइरल हो गया है आलाजगारी ने इस मामले की जाज के आदेश दिये हैं कुम्री थाना में पदेस्ट उपन रिख्षक पर सब इंस्पेक्टर की रिश्वत खोरी का वीडियो जम कर वाइरल हो रहा है इस घटना के बाद पुलिस विवाग शर्मसार सादना जरा रहा है एक ट्रांस्पोर्टर ने उपन रिख्षक का पैसा लेते हुए वीडियो बनाया है और मामले की शेकायत एसपी से की है एसपी न इस मामले का खुलासा किया सुपन ने बताया कि वह गहुत्रा टांस्पोर्ट नाकपूर की गाडियों की 36 गड़ में देखरेक करता है 24 अक्टूबर 2019 को उसका ट्रक जिसका ड्राइवर विनो दुर्वे राइपूर से माल भर कर नाकपूर के लिए रवाना हुआ था इस द ने पहुंचने को का दो घंटे के भीतर थाना नहीं पहुंचते पर गाड़ी के खिलाफ बड़ा अपराद दर्ज करने की धंकी दी सुपन के मुताबिक वह दो घंटे बाद थाने पहुंचा जहां कार चालक पा उसके साथ ही बैठे हुए थे सुपन ने आरोप लगाया कि उपन रिख्षक प्रकाश शुकला ने उनकी गाली छोड़ने के अवज में पहले साथ हजार रुपे फिर चालिस हजार रुपे की डिमांड की सुपन ने इतने पैसे देने से मना किया तो उपन रिख्षक ने धाराएं बढ़ा का ड्राइवर को जेल भीजने की धंकी दी गाड़ी थाने में खड़ी करवाली 30 अक्तूबर को ड्राइवर ने शुक्वन को फोन कर का कि थानिदार शुकला आपको बुला रहे हैं सुक्वन के थाना पहुचने पर प्रकाश शुकला ने कहा कि उसी दिन सेवा पानी कर देते तो आपकी गाड़ी को थाने से उसी समय पताया कि थानेदार ने का कि उनकी फीस 5000 रुपे है इतनी तकम दे दोगे तो आपकी गाड़ी अभी छोड़ दूगा सुक्वन ने बताया कि मजबूर में प्रकाश शुकला को 4000 रुपे देना पड़े सुक्वन ने बताया कि गाड़ी साथ देन से खड़ी हुई थी जिसमें बरा हुआ मुर्गी का दाना पानी पड़ने से खराब हो रहा था सुक्वन सिंग ने बताया कि वह पहले भी पुलिस कर्मियों का पैसे लेते इस्टिंग कर चुके हैं उन की है और एक मांसी ग्रूप से कमजोर व्यक्ति का मेक ओवर कर दिया ताड़क से पकड़ कर एक असहाय व्यक्ति के जीवन में रंग भरने की यह दास्तान टोंखुर्द पुलिस स्टेशन की है बदन पर गंदे कपड़े, बदबू मारता जिस्म, बड़े बड़े बाल और नाखून दिन भर बढ़ बढ़ कर बोलना और चलना, सालों से ताराचन का यही जीवन ने तारा को किसी ने दे दिया तो कुछ खा लिया किसी ने से ना कुछ बोलना और ना कुछ कहना सारा इलागा जानता है कि तारा चन का दिमागी संतोलन ठीक नहीं है ताराचन पागल को जब पुलिस ने देखा तब से ठान लिया था कि दिवाली पर उसका हुलिया बदला जाए बस फिर क्या था ठाना टॉक खुद के टी आई ने वही किया जो सोचा था कस्बे से चार जवानों को बेच कर पहले मशक्कत कर ताराचन पागल को पकड़ा गया फिर ठाने लाकर उसके बाल काटे गए शेविंग करवाई गई जवानों ने उसके नाखून काटे गर्म पानी करवाया उसे नहलाया नए कपड़े चप्पल पहनाई टियाई यादव ने तिलक लगा कर फूल माला पहना कर उसका स्वागत किया और खुद अपने हातों से खीर पुरी खिलाई इसके बाद पुलिस ने कुछ पैसे दे कर ताराचन को विदा किया पुलिस ताराचन पर लगातार मेजर बनाए रखे है कि वो ठीक होकर सामान जीवन जीए पुरानी रंजिश के चलते हैं कि युवक पर फायर दच करने का मामला सामने आया है इस पूरे मामले में पुलिस की बड़ी लापरवाही सामने आया है बताया जा रहा है कि घड़ना के वक्त युवक अपने घर पर था जिसका CCTV फूटेज पर जनों ने पुलिस को सौपा और उचित कारवाई की मांग की है रिवा में सिटी कोटवाली के मालवी मार्क बिचिया में लालू नामक जुवक पर कुछ लोगों ने रात के अंधेरे में हमला कर दिया जिसके बाद युवक ने हमलावरों के साथ पुरानी जन्जिश के चलते अमरपासी नामक जुवक को शड़न पूरवक फसाने के लिए F.I.R लच करा दी इस मामले में रोचक तथी यह है कि जिस अमरपासी के नाम F.I.R हुई है गटना के समय वजवक अपने घर में लगे सीसी टीवी कैमरे में साफ नजरा रहा है पुलिस द्वारा पूरे मामले की संपूर्ण विवेशना की यह बगेर ही F.I.R लिख ली गई पीडित के परिजनों का कहना है कि रात में उनके घर कुछ लोग मोटर साइकल से आए और गाली गलोंच करते हुए घर के बाहर रोड और डंडों से तोड़ फोड़ गी जिसके लिखेश चिकायत थाने में दर्ज कराई गई है पीडित अमर पासी के परिजनों ने इस मामले को लेकर S.P. आवित खान से मुराकियत की S.P. ने पूरे मामले की जाच कर उशित कारवाई करने की बात कही है मेरे लड़के का नाम जूटे मुकदमे में फसाया गया पिर लड़का मेरा की घर में CC काइमरा लगा हुआ उसमें है वारदाद के समय और इनको जवरजस्ति हमारे लड़को फसाया जा रहा है और फिर वार्दात के बाद ये लोग हमारे घर में भी मार पीट करने आए थे रात में दो बज़ एक लगवग दो बज़े के बाद फिर मैं ठाने गया सौनमबर को डाइल किया थे सौनमबर वाले आई नहीं तो फिर ठाने सीधे चला गया ताने जाकर के रिपोर्ट किये तो वहां मुंसी रिपोर्ट नहीं कर रहा है थे लिख रहा है थे बोले कि आवेदन दे दो जाओ आज तक कुलिस नहीं आई कोई जांच करने की इसे हम अंदविश्वास कह सकते हैं लेकिन ये लोगों की आस्था से जुड़ाविश्य है मद्यपरदेश के सीहोर में सापों की अदालत लगती है लोगों का मानना है यहां नाग स्वैम मानव शरीर में आकर बताते हैं कि उन्होंने उसे क्यों डसा था इस आदुनिक वेग्यानिक युग में इस तरह के मामलों को सिर्फ अंदविश्वास कहा जा सकता है लेकिन लोगों की आस्था के सामने सारे तरक रखे रह जाते हैं बोपाल से 60 किलो मीटर दूर सीहोर के रसूलिया परहार में ऐसा नजारा देखने को मिलता है जिस पर आस कि उसने इन्हें क्यों काटा आस्था वांदविश्वास के इस मामले के द्रश्य चौकाने वाले हैं यहां के लोगों की माननेता है कि यहां आने से बाबा मंगल दास की करपा से साफों के काटे का जहर उतर जाता है इन लोगों का मानना है कि यदि किसी को साफ काट ले तो उसे उपचार के लिए यहां लाए जाता है और उसके गले में बेल बांदी जाती है ऐसे सबी लोग साल भर में एक दिन गराम लसूरिया परहार आते हैं जहां हर्मान जी के मंदर में नाग देवता स्वेम मानफ शरीर में आकर हर मानफ को क्यों काटा ये बताते हैं ये सुनने में बहली विश्चत लगे किन्तु है सत्थ अमर शही संत कावर राम साहब जी की बलिदान दिवस के अवसर पर सिंदु सेना ने कावर राम की प्रतिमा के समक्ष सैक्रों दीपक जला कर भावपूर्ण शद्धान जली दी इस मौके पर बड़ी संख्या में सिंदी समाच के लोग मजूद रहे संत राम नगर में अमर शही संत कमर राम के बलिदान दिवस पर सेंक्रों दिय जला कर उन्हें भावपूर्ण शद्धान जली दी गई सिंदु सिना के अद्ध शिराकेश कुक्रेजाने कहा कि अमर शही संत कमर राम सिंदी समाच के सिर मौर थे सिंधी समाज उन्हें अपने आराद के रूप में मानता है सिंधी समाज को उन्होंने नई दिशा दी हमें खुशी है कि पिछले वर्षों में भारत सरकार ने संत कमरराम जी पर एक विशेश डाक्टिकेट जारी किया था वो एक महान संत थे मानताओ के मसिया के रूप में वो हमेशा जात किये जाते रहेंगे उनका गौरफशाली जीवन पूरी तरह मानत जाती को समर्पित था इस अफसर पर बड़ी संख्या में सिंधी समाज के लोग उपसित थे पूरे भारत में उनके नाम से कई शिक्षन संस्ताओं के माद्यम से सेवा का कारे किये जा रहा है कई सारे चुराय संद्कवर्राम साब जी के नाम से यहां पर है संद्कवर्राम साब जी के नाम से कई गौलों नहीं है संद्ध कवरान साब जी की प्रतीमा कई जुराब और सापे थे आज हम सब युवा साथी इकटे होकर सिंदू देना संद्ध नगर के माध्यम से उनको दीपर जलाकर उनको बाफूर शक्दान जली दी और उनके बताय हुए मार पर चलने का संग चल दी इस बुलेटन में फिलाल इतना ही आप देखते रहें दखल नियुद दखल आपके हक में आप देख रहे हैं दखल नियुद संगीत की स्वर लहरियों से सांस्क्रित एक ताने बाने तक चंबल के पीड़ों से नकसलवादियों के गड़ तक जोपड़ी से महलों तक ठेलों से मेलों तक पकडंडियों से सडकों तक गाउं से शेहरों तक व्यापार से उद्योगों ता, राज़्टीती से कूटनीती ता, दखन न्यूज, आप कहा था आप देख रहे है दखन न्यूज झाल